हाय गाइस, मैं सर्वेश कुमार स्वागत करता हूं आपका ऑब्जेक्टिव Electrical Gyan channel में। आ गए हम नेक्स्ट वीडियो लेके, जिसमें डीसी सर्किट के जो मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं उनको हम बताएंगे। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम और देखते हैं कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। यहाँ पर हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, वैद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रॉन गति करता है। यहाँ आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए उच्च विभव की ओर, ऑप्शन बी निम्न विभव की ओर, ऑप्शन सी दोनों ओर, उपरोक्त में कोई नहीं। तो गाइस, आपको अगर इसका राइट आंसर पता हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अपना एक्सपीरियंस हमें साझा करें कि आपको कितने क्वेश्चन बहुत ही आसानी से आते थे। तो चलिए गाइस, इसके हम आंसर की बात करें तो जो वैद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रॉन गति करता है किसी भी सर्किट में, मान लीजिए ये हमारा सर्किट है, ये हमारा वोल्टेज सोर्स लगा हुआ, तो जो हमारा पॉजिटिव होता है और ये निगेटिव, जो हमारा करंट होता है वो फ्लो होता है पॉजिटिव से निगेटिव डायरेक्शन में, बट जो इसके इलेक्ट्रॉन उसके विपरीत मतलब कि अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो होते हैं। तो इस प्रकार से हमारा इस साइड से हमारा इलेक्ट्रॉन फ्लो होंगे और इस साइड से हमारे करंट फ्लो होगी। तो इलेक्ट्रॉन हम हमारे जाएंगे निगेटिव से पॉजिटिव डायरेक्शन की ओर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा, उच्च विभव की ओर। ये हमारा राइट ऑप्शन होगा, option number A right answer होगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारे यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है, चालक का प्रतिरोध ताप बढ़ने पर बढ़ता है, घटता है, परिवर्तित नहीं होता, उपरोक्त में कोई नहीं। जो चालक का प्रतिरोध होता है, हमने एक फार्मूला पढ़ा था पिछली वीडियो में। अगर हाँ गाइस आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो हमने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो प्लीज़ उसे जाके आप ज़रूर देखें और उन फार्मूलों को पढ़ें। हाँ गाइस, यहाँ पे जो क्वेश्चन है चालक का प्रतिरोध ताप बढ़ने पर, तो हमने एक फार्मूला पढ़ा था R equal to rho L by A. अगर इस फार्मूले से हम बात करें तो यहाँ इसके कुछ स्पेसिफिकेशन होते थे। देखिए, आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता था एल के, आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है था टी के, आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता रो के, और आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वन अपॉन ए के, मतलब कि क्रॉस सेक्शन एरिया। तो यहाँ पर जो हमारा चालक का प्रतिरोध होता है ताप बढ़ने पर बढ़ता है, ताप बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो हमारा प्रतिरोध बढ़ेगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हमारा ऑप्शन ए होगा, option number A right answer होगा, बढ़ता है। तो चलिए गाइस चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ गाइस, आप वीडियो को एंड तक जरूर देखें जिससे आपको किसी भी क्वेश्चन का में प्रॉब्लम ना हो और आप हर क्वेश्चन को आसानी से जान सकें। और हाँ गाइस, आप अपना एक्सपीरियंस देने को मत भूलिए। आप देखिए कि हमें कितना आता है, कितना मुझे पता है। तो चलिए गाइस, हम अभी बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन के बारे में। किसी चालक का तापमान निर्भर करता है। यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, जो हमारा चालक होता है उसका जो टेम्परेचर होता है निर्भर करता है चालक तापमान पर। अभी हमने और सॉरी अभी हमने आपको ऑप्शन बताया ए चालक सॉरी तापमान पर, बी चालक की लंबाई पर, सी चालक के अनुप्रस्थ क्षेत्र पर, डी इन सभी पर। तो अभी हमने आपको बताया था पहले ही, पहले इससे पहले क्वेश्चन में कि जो फार्मूला हमारा होता है वो R equal to rho L by A, और हमने इसके स्पेसिफिकेशन भी बताए थे कि R directly proportional to T, R directly proportional to rho, R directly proportional to L, R inversely proportional to A. तो यहाँ पे बात कर रहे हैं किसी चालक का तापमान निर्भर करता है, मतलब कि हमारा तापमान में भी निर्भर करता है, चालक की लंबाई पर भी निर्भर करता है, चालक के अनुप्रस्थ क्षेत्र पर। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। आप आसानी से जान सकते हैं फार्मूले के बेसिस पे। आपको फार्मूला पता है तो कोई भी क्वेश्चन आपको आसानी से समझ आ सकता है। तो चलिए गाइस हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है, यदि P इक्वल टू पावर है और R resistance, V voltage, I current तथा जो G है वो कंडक्टिविटी है, तो निम्नलिखित में से असत्य कथन होगा। यहाँ पे जो इसका जो राइट ऑप्शन होगा उसको हम आइए गाइस निकालते हैं। इसका राइट ऑप्शन हमारा क्या होगा। तो हम फार्मूला जाते हैं P equal to V I और एक फार्मूला जाते हैं P equal to I square R. तो गाइस यहाँ जो फार्मूले को हम यूज करके देखेंगे कि कितने हमारे फार्मूले सही दे रखे हैं। तो अगर हम दिखाएं P equal to V I से, तो I equal to क्या होता है V by are, और वहाँ पे अगर रख दें तो यहाँ से P equal to V square by R, और हम जानते हैं G equal to one by R, तो इसका जो राइट ये हो जाएगा P equal to V square G, मतलब कि ये हमारा फार्मूला जो है वो भी सही है। दूसरे फार्मूले पे चलते हैं। यहाँ पे दे रखा है V equal to root P R. तो अभी हमने फार्मूला पढ़ा था V equal to I square R. अगर इसे हम बात करें कि we by are को, और हमने पढ़ा V equal to sorry P equal to sorry P equal to I square R, हमने गलत लिख दिया था, सॉरी। यहाँ जो ऑप्शन दे रखा वो, तो यहाँ से लिखते थे P equal to I square R से अगर हम देखें तो अगर हम P को इधर भेज दें और आर को यहाँ रखें, ये हो जाएगा आई स्क्वायर। अगर रूट लगा दें तो हमको ये ऑप्शन मिल रहा है, ये ऑप्शन हमको मिल रहा है, तो मतलब कि ये भी हमारा फार्मूला सही है। अभी हमने बी ऑप्शन को नहीं निकाल पाया है, तो चलिए इसको निकालते हैं। ये शायद P equal to V I से निकलेगा। अगर हम आई की वैल्यू लिखें, P equal to V I की वैल्यू होती है we by are, और अगर इसको इधर भेज दें तो हाँ P R equal to V square, और ये निकल कर आ जाए पी आर इक्वल टू ये, मतलब कि V equal to root P R, ये भी एक राइट ऑप्शन है, ये भी राइट ऑप्शन है हमारा। अब ऑप्शन सी बचता है तो उसको हम निकालने की कोशिश करते हैं। फिलहाल अगर यहाँ पे दिया है क्वेश्चन में तो हमें आंसर, हमारा आंसर यही सही होगा इस ऑप्शन, इस क्वेश्चन के हिसाब से, क्योंकि असत्य कथन पूछा गया है। फॉलोइंग जो स्टेटमेंट है यही हमारा होगा। तो चलिए गाइस चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पूर्ण चालक में जो हमारा एक कंप्लीट चालक होता है, जो अच्छा चालक होता है, उसमें क्या होता है? प्रतिरोध कम होना चाहिए, प्रतिरोध अधिक होना चाहिए, प्रतिरोध शून्य होना चाहिए, प्रतिरोध अनंत होना चाहिए। मतलब कि हमारा डिस्टेंस होता है जो करंट को फ्लो होने में बैरियर का वर्क करता है। तो अगर हमारा प्रतिरोध कम हो तब अच्छा चालक होगा, या फिर अधिक हो तब अच्छा होगा, शून्य हो तब अच्छा होगा, अनंत हो तब अच्छा होगा। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हमारा होगा ऑप्शन सी, अगर शून्य हो तो हमारा चालक बहुत ही अच्छा होगा। चलिए गाइस चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओम का नियम संबंध देता है। हमने पिछली वीडियो में क्वेश्चन बताया था ओम का नियम जो कहता है आई, यहाँ से था वी, और ये लीनियर ग्राफ बना हुआ था। अगर इसी की बात पे करें तो हमारा ओम का जो नियम होता था वो हमारा होता था वो V directly proportional to I, इस ग्राफ के जरिए ये निकल के आता। तो यहाँ से ऑप्शन दे रखे हैं चालक की लंबाई तथा प्रतिरोध पर, यहाँ पर हमारा वोल्टेज और करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ पे फार्मूला चालक की लंबाई तथा प्रतिरोध पर यह नहीं होगा, चालक में प्रवाहित धारा तथा विभवांतर में, ये हमारा राइट ऑप्शन होगा। तो हमको ऑप्शन पहले बी नंबर पे आ गया है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा।
B is right answer. चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी चालक में धारा प्रवाह होने पर, यहाँ पर ऑप्शन दे रखे हैं, केवल चुंबकीय प्रभाव होता है, केवल ऊष्मीय प्रभाव होता है, उपरोक्त दोनों प्रभाव होते हैं, केवल रासायनिक प्रभाव होता है। जब किसी चालक में हम धारा प्रवाहित होते हैं तो उसमें एक चुंबकीय प्रभाव होता है, मतलब कि एक वो मैग्नेट का पर मैग्नेट जो मैग्नेटिक होता है मैग्नेट का वो प्रॉपर्टीज रखता है चुंबकीय एक चालक। तो जब हम करंट फ्लो करेंगे तो वो एक मैग्नेट का रूप ले लेता है और उसमें ऊष्मा भी ऊष्मा भी वहीं निकलती है। तो इसका मतलब ये हमारे ऊष्मीय और चुंबकीय दोनों प्रभाव होते हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन सी होगा, सी इज राइट आंसर, ऊपर दोनों प्रभाव होते हैं। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्न में से किस डिवाइस में विद्युत के ऊष्मीय प्रभाव का उपयोग होता है। यहाँ पर आपके ऑप्शन है ट्रांसफार्मर में, जनरेटर में, विद्युत मोटर में, विद्युत भट्टी में। ऊष्मीय मतलब कि यहाँ से ऊष्मा की बात की गई है तो यहाँ से ट्रांसफार्मर में ऊष्मा की कोई जरूरत नहीं होती है, जनरेटर में कोई भी जरूरत नहीं होती, विद्युत मोटर में ऊष्मा की कोई जरूरत नहीं, विद्युत भट्टी में ऊष्मा की जरूरत होती है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा विद्युत भट्टी। Option number D is right answer. चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फिलामेंट लैंप में विद्युत के किस प्रभाव का उपयोग होता है? ऊष्मीय प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव, गैस का आयनन, रासायनिक प्रभाव। इसका भी हमारा राइट ऑप्शन होगा ए, ऊष्मीय प्रभाव, क्योंकि फिलामेंट में जो लैंप होता है वो ऊष्मीय प्रभाव के कारण ही हमारा हीट को उत्सर्जित करता है, जिससे हमें प्रकाश मिलता है। चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ हमारा है, चार्जर की आउटपुट वोल्टेज बैटरी वोल्टेज से अधिक होती है, से कम होती है, के बराबर होती, उपरोक्त में कोई नहीं। जो हमारी चार्जर की आउटपुट आपने घरों में देखा होगा, जो आपके पास चार्जर है, जो उसका आउटपुट मतलब होता है, जो आप बैटरी मोबाइल में पड़ी है उसके आउटपुट से कैसा होता है, यहाँ पे अधिक होता है से कम होता है। जो चार्जर की आउटपुट वोल्टेज होती है वो बैटरी वोल्टेज से अधिक होती है। तो उसका जो राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन ए होगा, क्योंकि मान लीजिए ये हमारा कोई सर्किट है, यहाँ हमारा वोल्टेज सोर्स लगा हुआ, अगर बैटरी की वैल्यू इस जो हमारा कोई स्रोत स्रोत लगा हुआ है, स्रोत लगा हुआ मतलब कि ये हमारा होता है, सॉरी इसके बारे में भी बता रहे हैं आपको, पैसिव, इसे पैसिव, पैसिव सोर्स बोलते हैं। एक्टिव सोर्स होता है जो मतलब कि हमें कुछ एनर्जी देता है, और जो पैसिव सोर्स होता है वो हमारी एनर्जी लेता है। सॉरी भूल गए थे। तो ये हमारे पैसिव सोर्स मान लीजिए कोई रेजिस्टेंस लगा हुआ है या कैपेसिटर लगा हुआ, तो हमारी करंट फ्लो होगी वो हाई पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की ओर फ्लो होगी। अगर यहाँ पे इसकी भी मान लीजिए हमारा कोई कैपेसिटर लगा हुआ और वो दो वोल्ट का है और बैटरी दो वोल्ट, मतलब कि वो भी दो वोल्ट का है और ये भी दो वोल्ट का, तो हमारा जो बैटरी है वो कैपेसिटर को चार्ज नहीं कर पाएगी। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो चार्जर की आउटपुट वोल्टेज होती है वो बैटरी के वोल्टेज से अधिक होती है। बैटरी हमारी थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट की होती है, आप देख सकते हैं कभी भी अपनी बैटरी को निकाल कर निकलने वाली हो तो, क्योंकि अभी तो मोबाइल रेडमी सिक्स के आ रहे हैं। चलिए मोबाइल की बात छोड़िए, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सिक्स ए रेडमी और एनीथिंग बहुत सारे आ रहे हैं, तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है तापमान पर कार्बन का प्रतिरोध। ताप बढ़ने पर कार्बन का प्रतिरोध, तो हम ये भी जानते हैं जो कार्बन होता है वो एक हमारा सेमी कंडक्टर हो, सेमी कंडक्टर है। तो सेमी कंडक्टर का जो प्रतिरोध ताप बढ़ने पर क्या होता है, तो हमारा ये आप इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो हमारा घटता है, क्योंकि सेमी कंडक्टर जब हम ताप बढ़ाते हैं तो उसका प्रतिरोध घट जाता है और उसमें चालकता बढ़ जाती है, कंडक्टिविटी बढ़ जाती है। ये हमारा होता है सेमी कंडक्टर में, और ये हमारा होता है जो हमारे होते हैं बैड कंडक्टर, मतलब कि कुचालक होते हैं, तो इंसुलेटर होते हैं, सॉरी इंसुलेटर, इंसुलेटर में हमारा ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध घटता है। तो इसका जो राइट राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, मैंने पहले ही बता चुका हूँ। चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है निम्न में से कौन सा कुचालक पदार्थ ताप द्वारा अधिकतम प्रभावित होता है। यहाँ पर माइका है, पेपर है, पीवीसी है, लेदराइट है। तो एक जो माइका है, सॉरी गाइस, हमारा माइका है वो भी एक इंसुलेटर है, पेपर भी एक इंसुलेटर है, पीवीसी भी एक इंसुलेटर है और लेदराइट वो भी एक इंसुलेटर है। बट जो ताप के द्वारा बहुत जल्दी ही प्रभावित हो जाता है, इफेक्टेड हो जाता है, तो वो कौन सा पदार्थ है, कौन सा मटेरियल है, तो वो हमारा हो जाएगा, वो हो जाएगा हमारा पीवीसी। पीवीसी बहुत ही जल्दी ताप से प्रभावित होता है। इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पीवीसी। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ गाइस, ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न परिपथ में यहाँ से दिया है, निम्न परिपथ में एक परिपथ दिख रहा है, उसमें आपको राइट, ये हमारा परिपथ है, उसमें आपको राइट ऑप्शन बताना कि राइट ऑप्शन क्या होगा। तो आर वन हमारा आर वन आर टू समांतर में है, वी वन वी टू श्रेणी में है, वी वन व we to we to श्रेणी में है। सॉरी, हमने यहाँ थोड़ा गलत लिख दिया है, ये हमारा ऑप्शन सी जो है वो होगा वी वन व वी टू पैरेलल में है, पैरेलल में है। यहाँ होगा हमारा जो ये होगा ये कट जाएगा और यहाँ होगा पैरेलल, पैरेलल या फिर समांतर, मतलब वी वन और we to समांतर में है। तो गाइस आपको ये क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ। आप इसे, इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करें। हाँ गाइस, हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप हमारे चैनल का एक हिस्सा बने। Thanks for watching my video.